हाय, नमस्ते, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और चल रही है नवरात्रों की तैयारी, क्योंकि टू अप्रैल से है नवरात्रे और आज मैं थर्टी फ़र्स्ट को लेके आई हूँ सामान कुछ नवरात्रों के लिए और हवन सामग्री का नवरात्रों में जो ज़रूरत पड़ती है तो आपके, आपको दिखाऊँगी कि मैं कैसे कैसे कपड़े लाई हूँ माता के और मालाएँ लाई हूँ। और हवन सामग्री में हमें क्या क्या चाहिए और हमें हवन सामग्री में क्या क्या मिलाना चाहिए जिससे हमारे घर का वातावरण बहुत ही शुद्ध हो जाए। हाल तो आप सब जानते ही हैं, पर मैं क्या क्या मिलाती हूँ आप ये कह लीजिए तो मैं आपको वो बताऊँगी। क्योंकि पूजा करने के बाद आप अपने घर में, जब हवन करने के बाद आप अपने घर में उस खुशबू को, उस ऊर्जा को महसूस करते हैं, उससे एक अलग ही खुशी मिलती है। और मेरा मानना ये है, आप अपना एक खर्चा कम कर सकते हैं, लेकिन प्रभु का काम में ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही करना चाहिए, ताकि प्रभु खुश हाल तो भगवान किसी चीज़ के भूखे नहीं है, पर फिर भी देखो, हम अपने बच्चों के लिए भी तो करते हैं, और जिसने हमें सब कुछ दे रखा है तो हमें उसके लिए तो करना ही चाहिए। तो चलिए देखते हैं मैं क्या क्या लेके आई हूँ।
और ये मैं एक लेके आई हूँ साड़ी, लेके क्या मेरे पास रखी थी, ये पिंक कलर की साड़ी है। ये मैं माता को चढ़ा दूँगी, इसे मैं खुद भी पहन सकती हूँ और दान भी दे सकती हूँ, दोनों ही चीज़ें हैं। ये माता की एक ये येलो कलर की ड्रेस लाई हूँ मैं, इसके साथ येलो ही कलर की चुन्नी है, जो मुझे बहुत अच्छी तो नहीं मिली, लेकिन मैं इसकी लेस ना दूसरी लगाऊँगी इस पर तो ये थोड़ी हैवी हो जाएगी। और एक ये मैं रेड कलर की माता का चुन्नी और लहंगा लहंगा है और चोली है उनकी, तो ये एक मैं लेके आई हूँ। देखो पन्नी इतनी टाइट हो रखी थी, खुल नहीं रही थी। और ये देखो इस तरह का लहंगा है और ये उनकी कोटी है और ये उसकी चुन्नी है, लेकिन इसके साथ मैं एक एक्स्ट्रा चुन्नी लेके आई हूँ ये माता के लिए ही, तो दो जोड़ी कपड़े मैं माता के लाई हूँ। और ये एक रेड कलर की माला है माता के लिए और एक ये छोटी माला इस रेड कलर के अंदर के लिए, दो माला लाई हूँ मैं माता के लिए। तो ये तो हो गए कपड़े। और गर्मियाँ आ रही हैं तो मैं लड्डू गोपाल जी के भी कपड़े लाई हूँ, कुछ हल्के हल्के, उनके भी मैं ये कपड़े लाई हूँ, बहुत हल्के हल्के से हैं, तो इसलिए गर्मियाँ आ रही हैं। और देखो कितना सुंदर सा उनका मैं नाइट सूट लाई हूँ, ये मुझे बहुत प्यारा लगा। छोटी सी शर्ट है और ये छोटा सा देखो कितना प्यारा लग रहा है ना, मुझे बहुत पसंद आया तो मैं ये ले आई उनके लिए भी। ये है माता के श्रृंगार, और श्रृंगार में मैं वही चीज़ें चढ़ाती हूँ जो यूज हो सकती हैं। ऐसा नहीं है वो पन्नी वाला चढ़ाओ और उसको फिर पानी में बहा दो, उसमें तो आप दस बीस रुपये जो भी खर्च करते हो वो वेस्ट होते हैं। तो ये सारा श्रृंगार मैं माता के लिए अच्छे वाला लाती हूँ।
और ये सब मैं जैसे नारियल लाते हैं तो मैं दो नारियल चढ़ाती हूँ। एक कलश के ऊपर रखते हैं और एक मैं उनको भेंट चढ़ाती हूँ माता को। और अष्टमी में मैं नारियल नहीं तोड़ती हूँ। और ये है गऊ का घी मतलब पतंजलि का है, कहते हैं कि शुद्ध गऊ का घी है तो मैं वही लाई हूँ, तिल का तेल है। और ये एक मटकी लाई हूँ और जो बोने के लिए बर्तन, इसको मैं अभी अच्छे से सजाऊँगी। इसको भी पेंट वगैरह करके सजा के इसको अभी आपको दिखाऊँगी। अब इसमें है ये जो पूजा में काम आने वाला सामान है, ये मैं भगवान के लिए चंदन का इत्र लाई हूँ। अब गर्मियाँ आ रही हैं तो चंदन ठंडा होता है तो उनके लिए चंदन का इत्र है। ये लौंग हैं, ये जौ हैं, ये पतासे हैं, जायफल हैं और सुपारी, रोली मोली, ये सब वैसे तो मेरे मंदिर में है भी। और ये मैंने सारी पंचमेवे और मिश्री और सौंफ वगैरह मिला के एक डब्बे में भर के रख दिया प्रसाद में उतना ही निकालो और इस्तेमाल कर लो। ठीक है, पान, फूल, आम के पत्ते सब ये दो तारीख की सुबह ही आएँगे। तो तभी जब चढ़ आएँगे तभी चढ़ जाएँगे माता को। तो ये सब तैयारी हो गई है। अब मैं हवन के लिए देख लेती हूँ। ये काले तिल हैं जो मैंने साफ़ करके ले लिए हैं बिल्कुल। ये जो हैं ये भी मैंने साफ़ किए हैं। ये पाँच मेवे हैं काजू, बादाम, किशमिश, अखरोट, मखाने। और ये कपूर है, ये लौंग है, इलायची, पीली सरसों, ये लोबान है, ये गूगल है। तो ये सब चीज़ें जो भी हैं और ये शक्कर है, मैं चीनी नहीं मिलाती हूँ, शक्कर मिलाती हूँ, इसलिए शक्कर लिए है। ये चावल हैं, ये भी मैंने बिल्कुल साफ़ करके लिए हैं। और ये देसी घी है, ये शहद है। तो ये मैंने परात में आधा किलो सामग्री कर ली है। मैं एक साथ ही मिला के सब सामान रख लूँगी। इसी में चावल डाल देती हूँ, काले तिल भी इसी में डाल देती हूँ, जौ भी, और ये शक्कर भी मैं इसी में डाल देती हूँ, ये सारे मेवे भी मैं इसी में डाल देती हूँ। और ये ये लोबान है, ये गूगल, सरसों, इलायची, लौंग, ये सब मैं इसी में डालती हूँ। और ये कपूर को भी मैं क्रश करके इसमें ही डाल दूँगी। ये डली वाला, हवन के लिए मैं डली वाला कपूर लाती हूँ। तो देखो मैंने पतला पतला तोड़ के इसी में डाल दिया। तीन चार चम्मच इसमें मैं शहद भी डाल दूँगी। और घी डालने में कंजूसी ना करें, क्योंकि ये भगवान का खाना है। हम जैसे हवन में आहुति देते हैं, ये समझो कि हम भगवान को खाने के लिए दे रहे हैं। तो इसलिए अच्छे से आप घी भी मिला के इसमें अच्छे से तैयार करें इसको और अच्छे से मिक्स करके आप इसको एक डब्बे में भर के देखो कितना अच्छा मिक्स हो गया है।
तो आप इसे एक खाली डब्बा है ये, इसमें भर के रख लूँगी मैं। ये तो जितना आप रोज़ हवन करते हो, जैसे ऐसी खाली कटोरी ली, उसमें निकाल लिया, जितना आपको आवश्यकता है हवन किया, बाकी इसी में रखा रहेगा। अगर बच जाएगा आपका तो बाद में भी काम आ जाएगा नवरात्रों के बाद। कभी भी आप संडे को धूनी वगैरह देते हैं तो उसमें काम आ जाता है। तो ये मैंने इसमें भर के तैयार कर के रख दिया है।
तो जी देख लिया सारा सामान, कैसा लगा आपको? कमेंट करके बताना ज़रूर कि आप भी क्या क्या लाए हैं मार्केट से माता रानी के लिए। मैं तो जो लाई थी मैंने आप सबको दिखा दिया है। तो चलिए अब सजाते हैं मटकी।
अब ये मैं मटकी सजाने का काम कर रही हूँ। मेरे पास रेड कलर नहीं था, ऑरेंज कलर था, तो ये ऑरेंज कलर से ही मैं मटकी सजा रही हूँ। इसे पूरे बर्तन को मैं ऑरेंज कलर से पेंट कर दूँगी। और देखो, आप मेरी वीडियो देखते हैं या नहीं देखते मुझे नहीं पता, और लेकिन मैं आपको कुछ भी ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिखा रही हूँ कुछ, या ये भाई आप ये सोचो कि बताती हैं क्या क्या इसको आता है। हाँ, बस यही समझ लिए जो मुझे आता है या मैं जैसे करती हूँ, केवल आपको दिखा रही हूँ, बता कुछ भी नहीं रही हूँ। और अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और ये मैं इसलिए सजा रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लगता है रखा हुआ, सजा हुआ। करती तो मैं हर बार ही हूँ, लेकिन अब थोड़ा सा चैनल बना लिया है तो वीडियो अपलोड कर दूँगी, नहीं तो करती तो मैं हर बार ऐसे ही हूँ, ऐसे ही तैयारियाँ करती हूँ पूजा की। देखो ये ब्रश के पिछले हिस्से से डंडी से मैं थोड़ा सा हल्का हल्का डिज़ाइन बना लूँगी ताकि पत्तियाँ थोड़ी ठीक सी बने। इन पत्तियों में मैं ग्रीन कलर कर दूँगी। देखो ये मटकियाँ बन के तैयार हो गई हैं। इसके चारों तरफ वाइट वाइट डॉट करके यही कंप्लीट कर लेंगे हम इसको पूरा। देखो जितना घर में है आप उसी से तैयारी कीजिए, ज़रूरी नहीं है कि भाई ऐसा ही करना है, आप जैसे भी कर सकते हैं वैसा कीजिए, बस खुश रहिए, क्योंकि खुशी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है सब चीज़ों से। और मन के भाव होने चाहिए, हम क्या लाए हैं क्या नहीं लाए हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है। कितनी बार ऐसा होता था कि गांव में होते थे तो नहीं होती थी सारी इतनी सारी तैयारियां, अब सब चीज़ अवेलेबल हैं तो कर पाते हैं। तो अपनी जेब के हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से तैयारियां करें आप।
देखो ये मटकी तैयार हो गई है सज के, और ये जो बोने का बर्तन भी तैयार हो गया है। मैं करते करते थक गई।
देखो, मटकी सज चुकी है। और मैं दिखाऊँगी आपको कि मैं कैसे पूजा करूँगी, कैसे दरबार लगाऊँगी। वैसे तो मैं अपने मंदिर में ही दरबार लगाऊँगी, लेकिन फिर भी आपको दिखाऊँगी कि मैंने कैसे सजाया है। तो चलिए करते हैं तैयारियाँ। और नवरात्रि आप सबके लिए बहुत बहुत शुभ हो। चलिए मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।